हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं BA part 3, सब्जेक्ट है Geography Honours Paper 5, जिसका Top Ten Question है, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इसे ज़रूर पढ़ लें। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें। क्वेश्चन सेक्शन ए में है, भूगोल के विकास में रैटजेल के योगदानों का वर्णन करें। भूगोल के विकास में रैटजेल के योगदानों का वर्णन करें। दूसरा क्वेश्चन है, भूगोल के विकास में हम्बोल्ट के योगदानों की व्याख्या करें। भूगोल के विकास में हम्बोल्ट के योगदानों की व्याख्या करें। तीसरा क्वेश्चन, भूगोल के मात्रात्मक क्रांति की व्याख्या करें। भूगोल के मात्रात्मक क्रांति की व्याख्या करें। चौथा क्वेश्चन है, क्रमबद्ध बनाम प्रादेशिक भूगोल के द्वैतवाद का परीक्षण करें। क्रमबद्ध बनाम प्रादेशिक भूगोल के द्वैतवाद का परीक्षण करें। अथवा भूगोल से संभववाद पर एक निबंध लिखें। भूगोल से संभववाद पर एक निबंध लिखें। ग्रुप बी में है पांचवा क्वेश्चन, न्यू साउथ वेल्स का भौगोलिक वृत्तांत लिखें। न्यू साउथ वेल्स का भौगोलिक वृत्तांत लिखें। छठा क्वेश्चन है, अफ्रीका की संरचना का उल्लेख करें। अफ्रीका की संरचना का उल्लेख करें। सातवां क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के उच्चावच की विवेचना करें। ऑस्ट्रेलिया के उच्चावच की विवेचना करें। आठवां क्वेश्चन है, दक्षिण अमेरिका की वनस्पति एवं जलवायु पर प्रकाश डालें। दक्षिण अमेरिका की वनस्पति एवं जलवायु पर प्रकाश डालें। नौ नंबर का क्वेश्चन है, नील बेसिन के भूगोल का वर्णन करें। नील बेसिन के भूगोल का वर्णन करें। दसवां क्वेश्चन है, पंपा का एक भौगोलिक वृत्तांत प्रस्तुत करें। पंपा का एक भौगोलिक वृत्तांत प्रस्तुत करें। दोस्तों, यह था आपका 1 से 10 तक का क्वेश्चन। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।